माइक्रो स्प्रिंकलर से ये प्लाट में अपन मन पानी चलाहन और लगभग लगभग 12 से 24 घंटा चलाए के बाद ये बेड जो देखत हो आप, एमे हमन प्याज लगा के तैयारी करत हन, है ना। और बेड ला हल्का हल्का हाथ से बराबर कर देना है, है ना, थोड़ा से चालना है मिट्टी ऊपर नीचे होला। और ओखर बाद जो दूरी मेंटेन करते हुए अपन ला लगाना है, है ना। ये आप देखत हो, एमे बेड पद्धति से पहली डुहरू बना के लगात रहिस, गड्ढा में लगा जाए तो में खुदाई के समय थोड़ा दिक्कत होत रहिस, पर ये विधि में खुदाई में कोई प्रकार के औजार के जरूरत नहीं पड़े, हाथ से ही निकल जाते हुआ, है ना। तो ये आप मन देख सकते हो, बहुत सुंदर एखर थरहा भी नर्सरी तैयार हो चुके हैं, है ना। ये माइक्रो स्प्रिंकलर नर्सरी यदि बढ़ चुके हैं, ज़्यादा बड़े हैं तो थोड़ा से कटिंग भी करना है। पहले भी आप मन हमन एखर बारे में बात करें, एला काट करके लगाना है। चार बाई चार से पाँच इंच के दूरी में, है ना, एक एक पौधा ला लगाना है। मैं इमे लगाए से पहले थोड़ा से बाविस्टीन है, कार्बेंडामिन को वगैरह है, उखर से ट्रीट करके ओला घोल में डुबा करके जड़ ला लगाए से पौधा में सड़न भी नहीं आए, बहुत अच्छा तैयार हो जाते हुआ, है ना। और अभी ये में लगाए के बाद अपन मन ह लगभग लगभग दो तीन दिन बाद थोड़ा से हल्का पानी ये में छोड़ना है। अभी तो नमी है। हमारे साथ में गब्बर करके भी है, वो बहुत अच्छा तेज़ी से भी लगाते, बहुत अच्छा लगाते हुआ, है ना, बहुत अच्छा लगाते, फास्ट भगत हुआ, सबसे आगे अभी वो।